नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र शुक्ला और आप देख रहे हैं digital advice. रात के नौ बज चुके हैं और समय हो गया है ट्रिपल सी ऑनलाइन टेस्ट का। तो ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ जाइए। जो लोग जुड़ चुके हैं वो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों के बीच शेयर कर दीजिए। क्लियर है? साथ ही साथ जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे जो भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आएगा, रिजल्ट, एडमिट कार्ड, सर्टिफिकेट, जो भी अपडेट आएगा ट्रिपल सी से रिलेटेड वो आपको मिल जाएगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही साथ क्लास का टाइमिंग यदि मैं आपको बताना चाहूं तो रोज रात आठ बजे ट्रिपल सी की ऑनलाइन क्लास होती है और रोज रात नौ बजे ट्रिपल सी ऑनलाइन टेस्ट होता है। साथ ही साथ आपको प्रिपरेशन में कोई भी प्रॉब्लम है तो फिर आप ईमेल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं और कमेंट कर सकते हैं। क्लियर है? व्हाट्सएप और Email ID आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ऑनलाइन टेस्ट और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। दो हजार रुपए की नोट पर कौन सा चिन्ह होता है? A option Mangalyaan, B option Sanchi Stupa, C option Hampi with chariot, D option none of the above. तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। आप कमेंट में भी आंसर बता सकते हैं और चैट में भी आंसर क्या कर सकते हैं, बता सकते हैं। साथ ही साथ ये बात मैं आपको बता दूं कि इस बार नवंबर के पेपर में करेंसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछ लिए गए थे। क्लियर है? इसलिए मैंने ये क्वेश्चन क्विज में क्या किया है, रखा है। तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। तो जी हां, इसका राइट आंसर जो होगा मंगलयान, ये ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, आप चैट और कमेंट दोनों में आंसर बता सकते हैं। निम्नलिखित में कौन सा बैंक कृषि के लिए बनाया गया है? A option S B I, B option Bank of Baroda, C option Central Bank of India, D option NABARD. तो बताइए राइट आंसर क्या होगा। राइट आंसर इसका क्या होगा? जी हां, बताइएगा कि कौन सा बैंक कृषि के लिए बनाया गया है। कृषि का लिए बनाया गया है मतलब यह है कि प्लानिंग करता है एग्रीकल्चर के लिए, ठीक है, वर्क करता है एग्रीकल्चर के लिए। तो कौन सा है इसमें से? तो जी हां, डी ऑप्शन क्या होगा, राइट होगा, नाबार्ड है, जो एग्रीकल्चर के लिए क्या करता है, काम करता है, प्लानिंग करता है। क्लियर है? नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होगा, ये आपका होमवर्क रहेगा, कमेंट करके बताइएगा। नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होगा ये आप कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट, राइटर में कमेंट की शॉर्टकट की क्या होती है? A option control plus alt plus C, B option control plus shift plus C, C option control plus tab plus C, D option none of the above. तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा जल्दी से। और ये क्वेश्चन आ भी चुका है आपके एग्जाम में।
ये क्वेश्चन क्या हो चुका है आपके एग्जाम में आ चुका है, अगस्त में भी पूछा गया था, सितंबर में भी और नवंबर में भी क्या हुआ है, ये क्वेश्चन आया है। ये शॉर्ट फॉर्म क्या की गई, सॉरी शॉर्टकट पूछी गई है। क्लियर है? और शॉर्टकट से रिलेटेड आज जो वीडियो है भाई, क्लास शाम को रात आठ बजे की जो क्लास थी उसमें क्या किया गया है, आज लिब्रा ऑफिस के शॉर्टकट्स की बात की तो वीडियो देख लीजिएगा। साथ ही साथ कल एक और वीडियो मिल जाएगा शॉर्टकट्स में, तो आपकी पूरी शॉर्टकट्स कंप्लीट हो जाएंगी लिब्रा ऑफिस से रिलेटेड। क्यों? क्योंकि जब से सिलेबस चेंज हुआ है लिब्रा ऑफिस की शॉर्टकट्स बहुत एग्जाम में पूछी जा रही हैं। Next question number four, Paytm में बार कोड का प्रयोग करके भुगतान नहीं कर सकते। A option true, B option false. तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड्स है आपके पास, कोशिश करिएगा सही आंसर बताने की। पेटीएम में बार कोड का प्रयोग करके भुगतान नहीं कर सकते, तो जी हां ये ट्रू है। समझिएगा पेटीएम में हम क्यूआर कोड यूज करते हैं, बार कोड नहीं। क्लियर है? पेटीएम हमें क्यूआर कोड की हेल्प से क्या करता है, पेमेंट भुगतान करने की सुविधा देता है, लेकिन बार कोड से नहीं, इसलिए क्या है ये ट्रू है। क्लियर है? यदि यहां लिखा होता क्यूआर कोड तो ये फॉल्स हो जाता। क्यों? क्योंकि पेटीएम में क्यूआर कोड से हम भुगतान कर सकते हैं, बार कोड से भुगतान नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सा जूम राइटर में नहीं है? A option hundred, B option two hundred, C option three hundred, D option eight hundred. तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। यहां पे पूछ रहा है निम्नलिखित में कौन सा जूम नहीं होता है राइटर में, तो राइट आंसर कोशिश करिएगा बताने की। फाइव सेकेंड्स है आपके पास। तो जी हां, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी, एट हंड्रेड का ऑप्शन राइटर में नहीं होता है, एट हंड्रेड जूम का ऑप्शन राइटर में नहीं होता है। क्लियर है? Next question number six, O D T stands for A option open document text, B option original document text, C option open direct text, D option none of the above. तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। ये फुल फॉर्म भी क्या किया जा चुका है, पूछा जा चुका है लगातार अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर चारों मंथ के पेपर में क्या हुआ है, ये आया है। तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड्स है, जल्दी करिएगा। तो इसका राइट आंसर, जी हां, इसका राइट आंसर होगा ओपन डॉक्यूमेंट टेक्स्ट। क्लियर है? ए ऑप्शन इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा open document text, O D T stands for. और डॉट ओडीटी राइटर का फाइल एक्सटेंशन होता है। किसका फाइल एक्सटेंशन होता है? राइटर का फाइल एक्सटेंशन होता है। Next question number seven, disk cleanup का प्रयोग करके टेम्परेरी फाइल्स को डिलीट कर सकते हैं। A option true, B option false. Five seconds हैं, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा।
जी हाँ, फाइव सेकेंड्स हैं। गुड, कुछ लोगों का राइट आंसर आ चुका है और इसका राइट आंसर होगा ट्रू। डिस्क क्लीनअप का प्रयोग करके हम टेम्परेरी फाइल्स को डिलीट कर सकते हैं। नेक्स्ट, डेजी व्हील प्रिंटर किसका उदाहरण है? A option impact printer, B option non impact printer, C option thermal printer, D option none of the above. तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड्स है आपके पास, कोशिश करिएगा सही आंसर बताने की। तो डेजी व्हील, जी हाँ, कोशिश करिएगा सही आंसर बताने की। कुछ लोगों का आ चुका है राइट आंसर। तो ये इंपैक्ट प्रिंटर का एग्जांपल है, daisy wheel printer impact printer का एग्जांपल है। Next question, question number nine, incognito mode की शॉर्टकट की क्या होती है? A option control plus N, B option shift plus N, C option control plus shift plus N, D option none of the above. तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। ये सारे वही क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में आ चुके हैं, बात ध्यान रखिएगा। क्लियर है? बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड्स हैं आपके पास, कमेंट कर सकते हैं और साथ ही साथ चैट में भी आंसर बता सकते हैं। लास्ट में कितना मार्क्स आपका रहा ये जरूर कमेंट करके बताइएगा। और होमवर्क मिला क्या है आज, नाबार्ड का फुल फॉर्म बताना है आपको कमेंट में। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Control plus shift plus N. Incognito mode का मतलब शॉर्टकट की क्या होता है? Control plus shift plus N. Next question, और ये लास्ट है, यूट्यूब चलाते समय ब्राउजर में हिस्ट्री नहीं बनती। A option true, B option false. तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड्स हैं आपके पास। तो जी हां, इसका राइट आंसर होगा फॉल्स। क्लियर है? बनती है, यूट्यूब जब हम चलाते हैं ब्राउजर में ना तो हिस्ट्री बनती है। और ये भी बात जरा ध्यान रखना, यूट्यूब ऐप पे भी जब चलाते हो ना तो वहां पे भी हिस्ट्री बनती है। आप ऐप में यूट्यूब चला रहे हो तो वहां पे भी हिस्ट्री बनती है, ब्राउजर में यूट्यूब चला रहे हो तो वहां पे भी हिस्ट्री बनती है। और इन्होंने क्या कहा, नहीं बनती है, इसलिए क्वेश्चन क्या होगा, फॉल्स होगा। क्लियर है? तो ये थे आज के क्वेश्चन। बहुत जल्दी ही आपके लिए कंप्लीट मॉडल पेपर टाइप में क्या होगा, एग्जाम स्टार्ट होगा बहुत जल्दी ही। क्लियर है? तो रोज रात देखना मत भूलिए ऑनलाइन टेस्ट। साथ ही साथ कहीं पे भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट, व्हाट्सएप और ईमेल कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे जो भी अपडेट आएगी वो आपको मिलती रहेगी। तो मिलते हैं कल रात नौ बजे एक नए ट्रिपल सी ऑनलाइन टेस्ट के साथ। Good bye.